नमस्कार दोस्तों, power of market financial education platform पे मैं अभिषेक उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूँ, हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों, यूनियन बजट 2024-25 आज प्रेजेंट हो गया है और कोशिश करेंगे कि एक अच्छा पर्सपेक्टिव आपके सामने रखा जा सके। ब्रॉडर एनालिसिस के अलावा ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि बजट के अंदर कौन-कौन से मेजर highlights रहे हैं, कौन-कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि मार्केट को प्रभावित कर सकते हैं। एक मार्केट का भी पर्सपेक्टिव लेने की कोशिश करेंगे और लाइव मार्केट में भी थे आज हम बजट के टाइम पे, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑलरेडी आपके सामने रख चुके हैं। कल भी हमने आपको बताया था कि मार्केट के अंदर किस तरीके से long term capital gain tax, short term capital gain tax और एफ एंड ओ के अंदर भी कहीं ना कहीं एसटीटी वगैरह को बढ़ाया जा सकता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट आज के बजट में दिखे हैं और कोशिश हमारी यही रहती है कि एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव आपके सामने रखें। किसी भी तरीके की इन्वेस्टमेंट एडवाइस और ट्रेडिंग टिप्स देने का काम पावर ऑफ मार्केट नहीं करता है। जो भी वीडियो लाइव या कंटेंट हम आपके सामने रखते हैं, केवल हमारी कोशिश रहती है कि एजुकेशन, नॉलेज और इंफॉर्मेशन पर्पज से आपके सामने सारी चीजें रखी जाती है। तो शुरुआत करते हैं और देखिए मार्केट की भी बात आगे करेंगे। आज निफ्टी, बैंक निफ्टी के अंदर काफी वॉलेटाइल ट्रेडिंग सेशन देखने को मिला है, तो समझने की कोशिश करेंगे कि आगे मार्केट से शॉर्ट टर्म में, लॉन्ग टर्म में आपको क्या एक्सपेक्टेशन रखना चाहिए। शुरुआत करते हैं बजट की। पहले ही आपको बता रहा हूँ थोड़ा वीडियो लंबा हो सकता है, तो वीडियो को देखने की कोशिश करें। और पावर ऑफ मार्केट इसी तरीके के इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो लगातार आपके सामने रखता है। डेली बेसिस पे एक हमारी YouTube लाइव भी डेढ़ दो घंटे की होती है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर करते चलिएगा। चलिए अब बात करते हैं, देखिए क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो सबसे पहले ये समझने की कोशिश करते हैं कि इस पूरे बजट के अंतर्गत बेसिकली जो चार मेजर कास्ट को जो है कहीं ना कहीं जस्टिफाइड करने की कोशिश की गई है, सेटिस्फाइड करने की कोशिश की गई है। पहला है गरीब पुअर, हर बजट में जो है गरीब पुअर की बात होती है। दूसरा कहीं ना कहीं महिलाओं के ऊपर, विमेन के ऊपर फोकस किया गया है। तीसरा युवा यूथ के ऊपर फोकस किया गया और चौथा अगर हम बात करें तो अन्नदाता किसान की बातचीत की गई है। तो ये चार इंपॉर्टेंट पिलर हैं जिसके ऊपर ये पूरा बजट डिपेंडेंट है। इसी के अंतर्गत एम्प्लॉयमेंट की भारत बात की गई है। आप जानते हैं भारत के अंदर बेरोजगारी बहुत बड़ी समस्या है। इसके अलावा स्किल डेवलपमेंट की बात की गई है, ट्रेंड मैन पावर की बात की गई है। एमएसएमई सेगमेंट के अंतर्गत भी बजट, बजट में काफी सारी चीजों की चर्चा हुई, उसकी भी डिटेल में चर्चा होगी। और मिडिल क्लास से किस तरीके के टैक्स प्रपोजल रहे हैं और क्या आगे आपको एक्सपेक्टेशन रखना चाहिए, सारी चीजें। तो बजट की जब शुरुआत हुई थी तो ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर ने जो है एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर काफी वेटेज दिया था और बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है एग्रीकल्चर सेक्टर के अंतर्गत अनाउंस किए गए हैं। ओवर अगर बजटरी एलोकेशन की बात करें तो जो एग्रीकल्चर सेक्टर है या एग्रीकल्चर जो एलाइड सेक्टर है उसके अंतर्गत करीब करीब डेढ़ लाख करोड़ के आसपास, 1.52 लाख करोड़ के आसपास के बजटरी एलोकेशन की बात की है। जब भी आप एग्रीकल्चर सेक्टर को देखो तो इसके अंतर्गत आपको फर्टिलाइजर सेक्टर को देख के चलना चाहिए, इसके अंतर्गत आपको इरिगेशन सेक्टर को देख के चलना चाहिए, इसके अंतर्गत आपको ऐसी कंपनियों को देख के चलना चाहिए जो कि एग्रोकेमिकल बनाती हैं। और भी बहुत सारे ऐसे सेक्टर होते हैं जो कि एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जो है रिलेट होते हैं। और इसके अलावा इससे संबंधित आपको रूरल इकोनॉमी को देखना चाहिए, रूरल कंजम्पशन को देख के चलना चाहिए, क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर आज भी भारत की 60 परसेंट से ज्यादा जो पॉपुलेशन है वो कहीं ना कहीं रूरल डेवलपमेंट के ऊपर डिपेंडेंट करती है। तो अगर हम रूरल इकोनॉमी की बात करें, रूरल कंजम्पशन की बात करें, तो एक अच्छा पुशअप मार्केट के अंतर्गत देने की कोशिश की और उसी का असर हमने देखा है। चाहे हम एफएमसीजी सेक्टर को आज आप देख लो, चाहे कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी को देख लो, एक जबरदस्त मोमेंटम देखने को मिला है। आईटीसी की बात करें, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड की बात करें, डाबर की बात करें, मैरिको की बात करें, ब्रिटानिया की बात करें, तो ये कुछ प्रमुख सेक्टर कंपनियां हैं जिसको एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर जो बजट में पुशअप दिया गया है उससे फायदा मिलेगा। अब बात करते हैं कुछ इंटरनल पार्ट है, डीपीआई वगैरह की बात की है, जो डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है किसानों के लिए कई तरीके का उसकी चर्चा की गई है, कई तरीके की स्कीम्स चलती हैं उनकी बात की गई है। तो ओवरऑल इनिशियल पार्ट जो रहा है वो एग्रीकल्चर सेक्टर के अंतर्गत रहा है। और उसके बाद में जो है एम्प्लॉय लिंक इंसेंटिव स्कीम्स की बात की गई। आप जानते हैं जिस तरीके से अनएम्प्लॉयमेंट एक बड़ी समस्या निकल के आया था चुनाव की अगर हम बात करें तो ईपीएफओ के अंतर्गत कई तरीके के जो है सजेशंस दिए गए, कई तरीके के चेंजेस किए गए हैं, जिससे कहीं ना कहीं ओवरऑल एम्प्लॉयमेंट और स्किल्ड लेबर के अंतर्गत काफी फायदा इस बजट के अंतर्गत दिया गया है। कई तरीके के अनाउंसमेंट हैं। देखिए अगर हम बात करें तो 20 लाख यूथ की बात की गई है, स्किल्ड यूथ तैयार करने के लिए जो है स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम की बात की गई है, पांच साल का पीरियड है। एक हजार इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की बात की गई है, कोर्स कंटेंट की बात की गई, जिस तरीके से इंडस्ट्री के रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से कोर्स रहना चाहिए। तो ये सारी काफी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। लोन वगैरह का सपोर्ट रहेगा, फाइनेंशियल सपोर्ट रहेगा, डायरेक्ट ई वाउचर सपोर्ट, कई सारी चीजें बेसिकली स्टूडेंट्स के लिए, युवा के लिए और स्किल डेवलपमेंट के लिए की गई है। काफी इंपॉर्टेंट रहा इनिशियल। अगर आप आधा घंटा देखेंगे तो एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर, स्किल डेवलपमेंट सेक्टर के ऊपर और यूथ और फार्मर के ऊपर जो है डिपेंडेंट रहा है। आगे अगर हम जैसे ही बढ़ते हैं तो कई तरीके के अफोर्डेबल हाउसिंग की बात की गई है। पीएम का जो आपका हाउसिंग के जो प्रोजेक्ट चलते हैं, पीएम आवास योजना है, उसके अंतर्गत कई तरीके के इनिशियल इनिशिएटिव लिए गए हैं, जो कि कहीं ना कहीं ओवरऑल जो अर्बन हाउसिंग है, रूरल हाउसिंग है, ओवरऑल जो अफोर्डेबल हाउसिंग सेगमेंट है उसको कहीं ना कहीं बेनिफिट मिल सकता है। इसके अंतर्गत फाइनेंशियल सेक्टर की जो कंपनियां हैं वो आपके रडार पर हो सकती है। इसके अलावा देखिए बिहार और आंध्र प्रदेश को कई तरीके के जो है, जैसा मैं ऑलरेडी आपको ये चीज बता रहा था कि तेलुगु देशम पार्टी और जनता दल यूनाइटेड का जो ऑलरेडी सरकार को सहयोग है आप जानते हैं, तो बिहार के अंतर्गत बहुत सारे प्रोजेक्ट किए गए हैं, हाईवे का जो है प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है और भी कई तरीके से फंड्स का सपोर्ट हुआ है। आंध्र प्रदेश को भी जो है पंद्रह हजार करोड़ के आसपास का एक फंड दिया गया है। तो ओवरऑल बिहार और आंध्र प्रदेश को काफी कुछ बजट के अंतर्गत अनाउंसमेंट किए गए। एमएसएमई की बात करें तो जहां पे अगर अभी दस लाख रुपए का जो है लिमिट थी उसको बढ़ा के बीस लाख रुपए किया गया है तरुण कैटेगरी के अंतर्गत। इसके अलावा और भी कई तरीके से सपोर्ट किए गए हैं, जैसे आप देख रहे हैं क्वालिटी और सेफ्टी टेस्टिंग वगैरह में कई तरीके के इनिशिएटिव लिए। तो एमएसएमई अपन बात करें माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज, उसके लिए सरकार ने काफी कुछ अनाउंसमेंट किए हैं जिसको हमें जो है कहीं ना कहीं पॉजिटिव साइड पे देखना पड़ेगा। वाटर मैनेजमेंट की बात की है, वाटर टेस्टिंग है, वाटर रिसाइकलिंग है, इसके अंतर्गत जो कंपनी डील करती है उनको काफी बेनिफिट मिल सकता है। इस तरीके के इनिशिएटिव रहे, जैसे मैंने आपको बताया आवास योजना अर्बन 2.0 की बात की है, तो ये 10 लाख करोड़ के आसपास का इसको जो है एक एड्रेस देने की बात की है। तो ओवरऑल ये सारी चीजें मार्केट के हिसाब से और ओवरऑल कंजम्पशन को बढ़ाने के हिसाब से काफी पॉजिटिव साइड पे लग रही हैं। धीरे धीरे और आगे अब हम बढ़ते हैं। अब देखिए काफी इंपॉर्टेंट जो है कुछ पैरामीटर्स आ गए हैं बजट में। जब भी आप बजट को देखो आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर देख के चलना चाहिए। कैपेक्स का टारगेट क्या है सरकार का, तो फरवरी 2024 में जब इंटरिम बजट आया था उस टाइम पे सरकार ने ग्यारह दशमलव ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह करोड़ के आसपास के कैपिटल की कैपिट कैपेक्स की जो है बात की थी, जो टोटल अगर आप जीडीपी पे देखेंगे तो तीन दशमलव चार परसेंट ऑफ जीडीपी है। तो ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह करोड़ के आसपास का जो कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर इन्वेस्टमेंट है, जो तीन दशमलव चार परसेंट ऑफ जीडीपी है, इसको आपको थम्स अप देना पड़ेगा। मार्केट के लिए, इकोनॉमी के लिए ओवरऑल काफी पॉजिटिव है। डेढ़ लाख करोड़ के आसपास के इंफ्रास्ट्रक्चर के जो है सपोर्ट की बात की है, बजटरी एलोकेशन, इसको भी थम्स अप देना पड़ेगा। इसके अलावा और भी कई अनाउंसमेंट हुए हैं। तो अगर आप कैपेक्स के पैरामीटर पे कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, उस पैरामीटर पे बजट काफी शानदार लग रहा है और मार्केट ने इसको थम्स अप दिया है। अब इसके बाद में अगर हम बात करें तो इंफ्रास्ट्रक्चर सेगमेंट के अंतर्गत जैसे मैंने आपको बताया कई तरीके के प्रोजेक्ट हैं, जो बिहार में एक प्रोजेक्ट है, ओवरऑल डेढ़ लाख करोड़ के आसपास का बजटरी एलोकेशन है। टूरिज्म की अगर हम बात करें तो चाहे मेडिकल टूरिज्म की बात करें, चाहे रिलीजियस टूरिज्म की बात करें, तो ओवरऑल टूरिज्म और जो होटल ट्रेवल जो इंडस्ट्री है उसके लिए काफी पॉजिटिव साइड पे बजट दिख रहा है, जो कि आगे चल के इन सेक्टर में कंजम्पशन बढ़ा सकता है। स्पेस इकोनॉमी की अगर बात करें तो एक हजार करोड़ के आसपास के वेंचर कैपिटल फंड की बात की है, जो कि मार्केट के लिए उतना ज्यादा नहीं है, पर फिर भी ओवरऑल अगर आप रिसर्च और इनोवेशन की बात करें तो एक लाख करोड़ के आसपास के फंड के एलोकेशन की बात है। तो ओवरऑल सरकार का फोकस रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर और स्पेस इकोनॉमी के ऊपर भी रहा है इस बजट के अंतर्गत। ये काफी पॉजिटिव साइड पे लग रहा है। रूरल और अर्बन जैसे मैंने आपको बताया कंजम्पशन को बढ़ाने के लिए कई तरीके के स्टेप लिए हैं। अब बात करते हैं बेसिकली करंट अकाउंट डिफिसिट की। तो करंट अकाउंट डिफिसिट आप जानते हैं भारत का जो टोटल एक्सपोर्ट और इंपोर्ट है, जिस तरीके से ग्लोबल मार्केट के अंतर्गत तनाव चल रहे हैं, जियोपॉलिटिकल सिचुएशन है, क्रूड ऑयल की प्राइस लगातार बढ़ रही है, भारत गोल्ड वगैरह को भी इंपोर्ट करता है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को भी इंपोर्ट करता है, तो करंट अकाउंट डिफिसिट को भी देखा गया है कि भाई इसका ज्यादा हमारे ऊपर प्रेशर नहीं पड़ना चाहिए। इंडिया की अगर जीडीपी ग्रोथ की बात करें तो ग्लोबल ग्रोथ जो है वो करीब तीन दशमलव दो परसेंट रही है कैलेंडर ईयर तेईस में, पर भारत की फाइनेंशियल चौबीस की अगर हम ग्रोथ की बात करें आठ दशमलव दो परसेंट रही है। तो शानदार भारत के अंदर इकोनॉमिकल ग्रोथ देखने को मिली है, डिस्पाइट जिस तरीके से जियोपॉलिटिकल टेंशन से, चाहे रशिया यूक्रेन युद्ध की बात करें, इजराइल फलस्तीन के बीच में जिस तरीके से तनाव चल रहा है, ईरान अमेरिका और यूके के बीच में जिस तरीके से रेड सी को लेके टेंशन हुआ था, उस कंडीशन में अगर आप करंट अकाउंट डिफिसिट को देखेंगे नंबर अच्छे लग रहे हैं। और अगर आप भारत की जीडीपी ग्रोथ को देखेंगे तो आठ दशमलव दो परसेंट फाइनेंशियल ईयर चौबीस में जो ग्रोथ रही है काफी पॉजिटिव साइड पे रही है। परचेसर मैनेजर इंडेक्स की बात करें काफी ज्यादा एक्सपांशन हुआ है, चाहे सर्विस सेक्टर की बात करें साठ इकसठ के आसपास चल रहे हैं, चाहे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में परचेसर मैनेजर इंडेक्स की बात करें, ये एक प्रकार का डिफ्यूजन इंडेक्स होता है जो कि इकोनॉमी की कंडीशन को काफी हद तक इंडिकेट करता है कि परचेसर मैनेजर किस तरीके से ऑर्डर वगैरह प्लेस कर रहे हैं, और इससे आपको मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और सर्विस सेक्टर की जो है ओवरऑल कंडीशन के बारे में एक अच्छी जानकारी मिलती है। अब बात करते हैं फिस्कल डिफिसिट की, जिसके ऊपर मार्केट की नजर थी, क्योंकि फिस्कल डिफिसिट की बात करें, कोरोना के बाद में जो फिस्कल डिफिसिट है वो साढ़े छह परसेंट ऑफ जीडीपी तक पहुंच गया था और एक टाइम पे आप देख रहे हैं nine point two percent of GDP था फाइनेंशियल ईयर 21 में। फाइनेंशियल ईयर 24 तक आते आते पांच दशमलव छह परसेंटेज ऑफ जीडीपी हो गया था। पर इस बार फरवरी में ही सरकार ने काफी एम्बिशियस टारगेट पांच दशमलव एक परसेंट के रखे थे और आज के बजट में जो फिस्कल डिफिसिट का टारगेट है उसको four point nine percent of GDP किया है, जो कि मार्केट के हिसाब से, इकोनॉमी के हिसाब से थम्स अप देना पड़ेगा। और अगर सरकार इस जो टारगेट को अचीव कर लेती है, फाइनेंशियल ईयर 26 की अगर बात करें तो फाइनेंशियल ईयर 26 में जो टारगेट रखा है वो चार दशमलव पांच परसेंट ऑफ जीडीपी है। तो अगर चार दशमलव नौ percent of GDP financial year 25 और फाइनेंशियल ईयर 26 में चार दशमलव पांच परसेंट ऑफ जीडीपी के जो फिस्कल डिफिसिट के टारगेट हैं शानदार है, इसको आपको थम्स अप जरूर देके चलना पड़ेगा। इन्फ्लेशन में जो आरबीआई का टारगेट है वो चार परसेंट के आसपास है। वर्तमान में जो इन्फ्लेशन है जून 2024 का जो सीपीआई इंडेक्स का नंबर था वो कहीं ना कहीं पांच दशमलव जीरो एट परसेंट बढ़ के आया था। तो देखना होगा कि कैसे ये इन्फ्लेशन जो है कंट्रोल में जाती है। बात आती है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जिसने कैपिटल मार्केट को परेशान किया है और मार्केट में एक टाइम पे जब 24,500 के आसपास निफ्टी चल रही थी एकदम से 24,050 तक स्लिप हो गया था और यहीं पे जो बियर साइड में traders थे उनको चार साढ़े चार सौ पॉइंट के आसपास की अपॉर्चुनिटी मिली थी। आप समझने की कोशिश करेंगे कि देखिए क्या बदलाव हुए हैं, तो सीधे चल रहे हैं। और सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है long term capital gain tax का। देखिए आप और हम ऑलरेडी जानते हैं कि इक्विटी वैसे भी एक जो है रिस्क रिस्की एसेट क्लास है और रिस्की एसेट क्लास में अगर कोई व्यक्ति लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा है उसमें आप लगातार long term capital gain tax बढ़ाते जा रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं मार्केट के जो पार्टिसिपेंट हैं, जो इन्वेस्टर हैं, जो लॉन्ग टर्म के हिसाब से कहीं ना कहीं अगर बारह पंद्रह परसेंट के आसपास का रिटर्न जनरेट कर रहे हैं ऑन एन एनुअल बेसिस पे, कंपाउंड बेसिस पे, वहां पे पहले दस परसेंट का आप long term capital gain tax लेके आए। उस टाइम पे ये चर्चा चल रही थी कि भाई चूंकि एसटीटी नहीं बढ़ाया इसको बढ़ा दिया, अब आपने इसको साढ़े बारह परसेंट जो किया है तो वो कहीं ना कहीं मार्केट के लिए थोड़ा नेगेटिव है, कैपिटल मार्केट के लिए थोड़ा नेगेटिव लग रहा है, क्योंकि आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट को इंकरेज करना चाहिए, ना कि ज्यादा टैक्स लगा के उसको डिस्करेज करना चाहिए। साथ ही साथ short term capital gain tax को बीस परसेंट कर दिया है, पंद्रह परसेंट ऑलरेडी था, तो यहाँ पे मार्केट को अच्छी खासी नेगेटिविटी देखने को मिली है। खासकर कैपिटल मार्केट में जो लोग लॉन्ग टर्म में स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं, शॉर्ट टर्म में स्टॉक्स को होल्ड करते हैं। शॉर्ट टर्म होल्डिंग का मतलब होता है कि आपने किसी शेयर को खरीदा और एक साल के पहले अगर उसको बेच दिया तो उस पर अब आपको short term capital gain tax बीस परसेंट देना पड़ेगा। और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का मतलब होता है कि आपने किसी शेयर को खरीदा और एक साल से ज्यादा आपने दो साल के लिए, तीन साल के लिए, चार साल के लिए आपने अगर उसको होल्ड करके रखा तो पहले आपको एक लाख रुपए तक एग्जेम्प्टेड था, अब उसको केवल पच्चीस हजार रुपए बढ़ा के आपने सवा लाख कर दिया, इससे कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। पर आपने जो ढाई परसेंट बढ़ा दिया उससे जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं, जो बड़े इंस्टीट्यूशनल प्लेयर्स हैं, फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं, उनके ऊपर अच्छा खासा असर देखने को मिलेगा। तो आने वाले दिनों में जब बजट का पूरा ब्लूप्रिंट आ जाएगा तो देखना होगा कि जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो किस तरीके से इसको लेते हैं। पर ओवरऑल अगर आप देखेंगे टैक्सेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जिस तरीके से एसटीटी भी हाई है, short term capital gain tax भी हाई कर दिया, long term capital gain tax भी आपने हाई कर दिया। ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं मार्केट के ऊपर काफी ज्यादा टैक्सेशन लग रहा है और थोड़ा सा मार्केट पार्टिसिपेंट के लिए ये नेगेटिव साइड पे। इसके अलावा आपने एंजल टैक्स जो है वेव ऑफ कर दिया है, चाहे स्टार्टअप की बात करें ऑल कैटेगरी ऑफ इन्वेस्टर्स के लिए ये काफी पॉजिटिव स्टेप है। और कॉर्पोरेट टैक्स जो फॉरेन कंपनीज हैं उनका 40 परसेंट से घटा के 35 परसेंट किया है, ये कहीं ना कहीं उसी चीज को बैलेंस करने की कोशिश की है। तो इस तरीके से कैपिटल मार्केट के लिए जो टैक्स बढ़ाए गए वो कहीं ना कहीं मार्केट के लिए, मार्केट पार्टिसिपेंट के लिए नेगेटिव लग रहे हैं। नई टैक्स रिजीम की अगर बात करें तो यहाँ पे स्टैंडर्ड डिडक्शन पहले पचास हजार मिल रहा था, उसको बढ़ा के पचहत्तर हजार कर दिया। बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं, कम से कम इसको एक लाख करना चाहिए था। इसके अलावा मेडिकल इंश्योरेंस वगैरह में जो ओल्ड स्कीम है उसमें आज भी पच्चीस हजार रुपए की छूट है। आपको हाउसिंग लोन में जो प्रिंसिपल रिपेमेंट करते हैं अस्सी सी में, उसमें आज भी डेढ़ लाख रुपए की छूट मिल रही है। और आपको इनकम टैक्स में जो आप बेसिकली जब आप होम लोन लेते हैं उसमें जो ब्याज पे करते हैं दो लाख रुपए की, सेक्शन 24 में छूट मिल रही है। तो कोई ज्यादा चेंज ओल्ड स्कीम में तो कोई भी चेंज नहीं किया गया है। न्यू टैक्स रिजीम में भी अगर बात करें तो कैलकुलेशन बैठ रहा है, जीरो से तीन लाख तक टोटल टैक्स फ्री है, तीन से सात लाख पांच परसेंट है, सात से दस लाख दस परसेंट है, दस से बारह लाख पंद्रह परसेंट है, बारह से पंद्रह लाख बीस। इतने ज्यादा स्लैब बनाने की मुझे नहीं लगता जरूरत है। आपको कम स्लैब के अंदर सिंप्लीफाई करना चाहिए। आपने इतने ज्यादा स्लैब बना दिया, इससे कोई मतलब नहीं निकलता। आपको जो भी है छोटे दो या तीन स्लैब होना चाहिए कि भाई एक पांच परसेंट का स्लैब हो, एक आपका पंद्रह परसेंट का स्लैब हो और एक पच्चीस परसेंट का स्लैब हो। तीस परसेंट टैक्स बहुत ज्यादा होता है। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो साढ़े सत्रह हजार रुपए की जो है कैलकुलेशन के आधार पर बताई जा रही है। और अब रुपया कहाँ से आएगा तो देखिए इनकम टैक्स से नाइनटीन परसेंट रहेगा, जीएसटी से करीब करीब अठारह परसेंट के आसपास का सरकार को इनकम होना है, कॉर्पोरेशन टैक्स से सत्रह परसेंट होना है। ये सारे टैक्स के सोर्सेज होते हैं। एक्साइज ड्यूटी से पांच परसेंट है, नॉन टैक्स रिसिप्ट में नौ परसेंट आ रहा है, नॉन डेट कैपिटल रिसिप्ट में आपका एक परसेंट है, कस्टम ड्यूटी वगैरह से चार परसेंट है। और सरकार को जो बोरिंग वगैरह करना पड़ेगी, जो सरकार का इंटरनल बोरिंग प्रोग्राम है, एक्सटर्नल बोरिंग प्रोग्राम है, उससे करीब करीब सरकार को जो इनकम होने वाली है वो सत्ताईस परसेंट है। तो ये ओवरऑल सरकार का एक प्रकार से सोर्सेज ऑफ इनकम है, जो मैंने अपने कम्युनिटी मेंबर्स को ऑलरेडी आपको बजट को देखने का तरीका बताया था। बजट का पैसा कहाँ जाना है तो आप देख सकते हैं इस तरीके से बजट का छह परसेंट सब्सिडी में जाना है, डिफेंस में आठ परसेंट है, स्टेट वगैरह के जो है उसमें इक्कीस परसेंट जाना है, सेंट्रल की जो स्कीम है उसमें आठ परसेंट जाना है। पहला वाला जो आपका जो सर्कुलर डायग्राम है ये बताता है कि गवर्नमेंट के सोर्सेज ऑफ इनकम क्या है और गवर्नमेंट का एरिया ऑफ एक्सपेंडिचर क्या है और अलग अलग सेक्टर में क्या जाना। अब इस पे आ रहे हैं क्योंकि मार्केट इस हिसाब से अलग अलग सेक्टर की जो कंपनीज हैं वो कहीं ना कहीं प्रभावित हो सकती हैं। डिफेंस की बात करें, चार लाख चौवन हजार सात सौ तिहत्तर करोड़ के आसपास का जो है एलोकेशन किया है। रूरल डेवलपमेंट की अगर हम बात करें, दो लाख पैंसठ हजार आठ सौ आठ करोड़ के आसपास का एलोकेशन किया है, काफी पॉजिटिव लग रहा है। एग्रीकल्चर और एलाइड एक्टिविटी में एक लाख बावन हजार करोड़ के आसपास का एलोकेशन है। होम अफेयर जो मैंने आपको बताया उसमें एक लाख इक्यावन हजार करोड़ के आसपास का एलोकेशन है। एजुकेशन सेक्टर पे सवा लाख करोड़ के आसपास का जो है बजटरी एलोकेशन है। आईटी और टेलीकॉम सेक्टर के लिए काफी बड़ा पुश देते हुए एक लाख सोलह हजार करोड़ का, हेल्थ में नब्बे हजार करोड़ के आसपास का एलोकेशन है। एनर्जी सेक्टर में अड़सठ दशमलव सात हजार करोड़ के आसपास का है। छप्पन हजार पांच सौ एक करोड़ का सोशल वेलफेयर स्कीम में जो काफी बड़ा है। सैंतालीस हजार पांच सौ साठ करोड़ का कॉमर्स और इंडस्ट्री में। मनरेगा की अगर बात करें, पहले साठ हजार करोड़ के आसपास का था, अभी इस बार बढ़ा के उसको छियासी हजार करोड़ किया। इससे भी कहीं ना कहीं रूरल इकोनॉमी में, रूरल जो है कंजम्पशन में वृद्धि देखने को मिल सकती है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट में हार्डली कुछ बढ़ाया है। पीएलआई फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में करीब करीब जो 900 करोड़ के आसपास बढ़ा के 2143 करोड़ की या पॉजिटिव साइड पे है। न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट में जो क्रिटिकल न्यूक्लियर पावर प्लांट की बात करें, जिसका फायदा एनटीपीसी, भेल जैसी जो कंपनियां हैं वहां पे मिल सकता है, 2228 करोड़ का एलोकेशन है। सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले मैन्युफैक्चरिंग में आप जानते हैं इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग में चिप वगैरह जो कंपनियां बनाती हैं, जो असेंबलिंग करती हैं, 6903 करोड़ का है। सोलर पावर में भी 10,000 करोड़ का किया है, डबल कर दिया है, तो जो सोलर सेगमेंट की कंपनी उनको काफी बेनिफिट मिल सकता है। आईडीए स्कीम के अंतर्गत जो क्रेडिट अंडर स्कीम है उसमें 3850 और डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर जो एलपीजी का उसमें 1500 करोड़। अगर आप रेवेन्यू रिसिप्ट की बात करें तो 31.3 लाख करोड़ के आसपास की रेवेन्यू रिसिप्ट है। कैपिटल रिसिप्ट की अगर बात करें तो 16.9 लाख करोड़ के हैं। तो टोटल भारत सरकार का फाइनेंशियल ईयर 24-25 का जो बजट का साइज है वो 48.2 लाख करोड़ के आसपास बैठ रहा है, जिसमें कैपिटल रिसिप्ट और रेवेन्यू रिसिप्ट के बीच में एक ठीक ठाक बैलेंस बनाया गया है। तो इससे मार्केट को कोई नेगेटिविटी नहीं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर 37.1 लाख करोड़ के आसपास के, तो ओवरऑल ये तो पॉजिटिव साइड पे लग रहे हैं। मोटा मोटा समझने की कोशिश करते हैं कि मार्केट ने आज किस तरीके से रिएक्ट किया है। तो मार्केट को अगर हम बात करें, देखिए जब हम लाइव सेशन में तब भी हमने आपको बताया था, कल भी बताया था कि मार्केट में बड़े लेवल तभी नीचे की तरफ ओपन होंगे जब ये 24,000 के लेवल को तोड़ देगा। तो आप देख सकते हैं आज जो करेक्शन आया वो 24,050 तक आया है। आज भी निफ्टी 24,000 के लेवल को रिटेन कर रहा है। उसके पीछे दो प्रमुख कारण है। एक तो जिस तरीके से एसआईपी का फ्लो भारत के जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो कहीं ना कहीं मार्केट को अच्छी खासी मजबूती दे रहे हैं। दूसरी बात यह कि सरकार ने कहीं ना कहीं फिस्कल डिसिप्लिन रखा है, फिस्कल कंसोलिडेशन को लेके सरकार ने जो 4.9% ऑफ जीडीपी का टारगेट है उसको मार्केट ने थम्स अप किया है। साथ ही साथ में जो कैपेक्स का टारगेट है ग्यारह दशमलव ग्यारह लाख करोड़ के आसपास के जो कैपिटल एक्सपेंडिचर की कैपेक्स की बात की उसको मार्केट ने थम्स अप दिया है। ओवरऑल अब हमारा ये मानना है कि ऊपर की तरफ जब तक 24,900 के लेवल को निफ्टी क्रॉस नहीं करता है तब तक आपको कोई बड़े अपसाइड लेवल एक्सपेक्ट करके नहीं चलना चाहिए। कुछ समय मार्केट थोड़ा साइडवेज ट्रेंड में चल सकता है। नीचे अगर 24,000 के नीचे जाता है तो आपको मान के चलना चाहिए कि बड़े लेवल ओपन हो सकते हैं जो कि निफ्टी को 23,800, 23,500 तक ले जा सकते हैं। तो ये निफ्टी का ओवरऑल analysis है। बैंक निफ्टी में आज ज्यादा बड़ा करेक्शन रहा है, जैसा मैं लगातार आपको बता रहा था कि बैंक निफ्टी में ज्यादा बड़े डाइवर्जेंस चल रहे हैं और 51,300 तक एक टाइम पे बैंक निफ्टी चला गया था। तो हमारा ये मानना है कि अगर आने वाले दिनों में 51,000 के नीचे बैंक निफ्टी जाता है 50,500, 50,200, 50,000 तक के डाउन साइड ओपन हो जाएंगे। और ऊपर आपको ध्यान रखना है 52,500 के आसपास पहला रेसिस्टेंस है, 52,900 के आसपास दूसरा रेसिस्टेंस है और तीसरा रेसिस्टेंस कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर बावन हजार।
तीसरा जो मार्केट के अंदर एक रेसिस्टेंस बैठ रहा है वो कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर तिरपन हजार तीन सौ के आसपास का आपका रेसिस्टेंस बैठ रहा है। तो मार्केट में जब तक तिरपन हजार तीन सौ के लेवल क्रॉस नहीं होते तब तक तिरपन पांच सौ चौवन हजार के लेवल आपको मार्केट के अंदर एक्सपेक्ट करके नहीं चलना चाहिए। और निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज की अगर expiry की बात करें, आज एक वॉलेटाइल टू बेरिश expiry देखने को मिली है। ओवरऑल 322 पॉइंट का करेक्शन निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में, 500 पॉइंट का करेक्शन बैंक निफ्टी में आपको देखने को मिला है और निफ्टी नेक्स्ट 50 में 635 पॉइंट का करेक्शन, मिड कैप में 38 पॉइंट और निफ्टी में 30 पॉइंट। तो ओवरऑल मार्केट के ने बजट को कहीं ना कहीं थोड़ा नेगेटिव साइड पे लिया है, एक रिकवरी जरूर आपको देखने को मिली है। तो अगर अपन बात करें कैपिटल मार्केट के हिसाब से, अगर आप टैक्स प्रपोजल्स को देखो तो उसने मार्केट को कहीं ना कहीं डिसअपॉइंटेड किया है। पर ओवरऑल अगर आप ब्रॉडर पैरामीटर्स को देखो तो कई सारे ऐसे पॉइंट भी निकल के आए हैं जो इस बजट को कहीं ना कहीं बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं। कैपिटल मार्केट के हिसाब से बजट थोड़ा नेगेटिव लग रहा है जो पार्टिसिपेंट है खासकर। पर अगर आप ओवरऑल ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में आप देखेंगे, चाहे आप कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करें, फिस्कल डिफिसिट की बात करें, इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट की बात करें, एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करें, डिफेंस की बात करें, इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में पुश देने की बात करें, रूरल कंजम्पशन की बात करें, विमेन के हिसाब से अगर बात करें, यूथ के हिसाब से, फार्मर के हिसाब से बात करें, तो सबसे बड़ी बात करें अगर एम्प्लॉयमेंट में जिस तरीके की सरकार ने एक जॉब क्रिएशन के लिए, जो कॉर्पोरेट के लिए जो स्कीम्स ओपन की है, ऐसा लग रहा है कि बजट को आपको बैलेंस लेके चलना पड़ेगा। कैपिटल मार्केट के लिए जरूर निराशा लगी है। तो ये बजट का एक डिटेल एनालिसिस है। अब बजट से संबंधित संपूर्ण एनालिसिस एक एक छोटे छोटे पॉइंट को रात में मैं आपको डिकोड करूंगा और आपके मन में भी जो प्रश्न उठ रहे हो बजट से संबंधित, आप लेके रात में YouTube लाइव में आ सकते हैं। तो रात में अब YouTube लाइव में आपसे मुलाकात होगी। आज का वीडियो अगर पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.